नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल में आप सभी का हारदिक स्वागत है दोस्तों थाइराइट की बिमारी हमारे खानपान की कवी और शरीर में हुए हर्मोनल बदलावों की वज़े से होती है आज हम आपको थाइराइट की बिमारी के उपचार से सम्दित कुछ ऐसी चीजों के बाई रहा में बताने वाले हैं, जिससे हम इस बिमारी से छुटकारा पा सकते हैं। थाईरायट की बिमारी धीरे धीरे असर दिखाने शुरू करती हैं। वैसे तो थाईरायट की समस्या का इलाज आप डॉक्टर से भी करवा सकते हैं। लेकिन कुछ घरेलू उपाय ऐसे हैं जिनसे आपको बहुत ज्यादा फाइदा मिलता है। थाइरेट की बिमारी होने से हमारे शरीर की रोप्रतिरोधक शंता काम हो जाती है। दोस्तो इस बिमारी के वज़े से हमारे शरीर को और भी बिमारियां गेर लेती हैं। जैसे कि मोटाबा बढ़ना, अगर आपको सही समय पर थाइरेट की विमारी का पता लग गया है, तो आप इन नुस्खों को अपना कर इस से जल्द ही छुटकारा पा सकते हैं। दोस्टों, इस खास नुस्खे को बनाने के लिए हमें सिर्फ एक चीज़ की जरुत है और वो है साबुद धनिया। नुस्खे का उपयोग करने के लिए हमें सिर्फ और सिर्फ साबुद धनिये की एक चमच रात को पानी में डलकर बेगोनी हैं। और सुबह उठने के बाद धनिया और इसके पानी को किसी बरतन में निकाल कर अच्छी तरीके से उबाल लेना है। इसे इतना उबालें कि इसके उबलने के बाद केवल चौथा हिस्सा ही बचे। इसके बाद इसे आप अच्छी तरीके से ठंडा कर लें और जब यह ठंडा हो जाए तो इसे एक गिला देखने उसका है तो इसे जरूर अपनाएं और थाइरेट की विमारी से निजात पाएं तो दोस्तों अगर आपको हमारे ये खास जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए हमारे चनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करें धन्यवाद